हालो फेंग्स वेलकम यू आल आज मैं आपके जो वीडियो लिख करने वाले हैं SDFC ग्रूप के एक बड़े स्टाउक की जैसा कि आपको पता ही है जब बात होती है SDFC ग्रूप की तो सबसे पहले पेरेंट कंपनी यानि कि SDFC का नाम से सामने निकल के आता है फिर आप कोगे और कौन से हैं SDFC ग्रूप की कंपनी तो चले देखते हैं यहाँ पे SDFC ग्रूप की बड़ी कंपनी को और आगे बढ़ने से पहले माँ आपको बढ़ा दूगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप जॉइन कर सकते हो मेंबर्सिप जॉइन बटन बेक प्लिक करके SDFC का ये बड़ा स्टॉक क्या ट्रेंड बदल रहा है आपके मने में क्वेशन जरूर होगा तो आंसर देगा चार्ट ये स्टॉक कोई और नहीं ये है SDFC ग्रूप का SDFC AMC यानि कि Asset Management Company जड़ा देखें तसल्ली से SDFC AMC बड़ा स्टॉक 48,000 करोड का मार्केट कैपिटलाइजेशन पी रेशो 35 के एराउंड प्रॉफिट ग्रोफ जबर्दस्त डेट फ्री कंपनी पाइसा यानि कि Asset को मैनेज कर रहा है अगर आप रिवेन्यू को देखो अगर आप प्रॉफिटेबिलिटी को देखो आप को गडबड तो कुछ नहीं है सब इस तो बढ़िया है तेरा सो करोड का प्रॉफिट इसने पिछले बारा महिनों में दिखा है और पिछले फाइनेंचल एर में भी थाटीन हंडर करोड का प्रॉफिट उससे पहले भी अगर आप देखोगी तो कंसिस्टेंट प्रॉफिट देही रहा है और अगर 2016 के से लेक है तो जड़ा देखते हैं कहां तक गया कहां पर रुका एसडी एपसी ग्रूप का यह स्टॉक अगर देखो जब मार्किट में आया था उसके बाद बड़ी रैली इसने दी यह देखिए किस लेवल से आपको गया हुआ क्या रैली दी थी अमेजिंग रैली थी कि नहीं दी एक्षन स्टार्ट लेकिन अब आप जड़ा देखिए एम बन गया फिर नीचे आया बेस अगर देखोगे तो जो यह रिसेंट जो कहूंगा मैं लिस्टिंग के टाइम का एरिया है वो बेस बन रहा है जो पहले के पीक से वह सपोर्ट मैं कहूंगा यहां पर काम करें देख किस तरीके से रिजेक्शन क्लियर कट और उसके बाद प्राइस ने भी सीधे रिजेक्ट कर देया नहीं भहिया अभी कोई नीचे बैठा हुआ स्मार्ट मनी वाला उसे और खरीदना है और नीचे प्राइस गया अब देखिए सिचुवेशन वीकली चार्ट पर बहुत को अपने गोल के हिसाब से टाइम फ्रेम को समझे और उसके हिसाब से रिस्क को मैंज कीजिए यह अगर आप देखोगे यहां पर आल्मोस मैं कहूंगा इसको इक्वल बॉटम उसके बाद इंपॉर्टन्ट क्या हो जाता हमारे लिए ये एरिया और उसके बाद रैली देख था जिसकी विज़े से सीधे सीधे गिर के पटक के कहां पे आ गया अब देखिए ये लेवल अब आपको थोड़ा सा क्लियर देख रहे होंगे ये लेवल जो कि 2000 के लेवल का ये लेवल देखिए देख रहें ये पार्ट 2000 के राउन का अभी प्राइस वहीं पर जाके रुका ह है लेकिन प्राइस तो रुका है बट अगर अब चार्ट को देखो और समझने की कोशिश करो कुछ बदलता हुआ मुझे यहां पर देखने को मिला है वीकली चार्ट में अगर मैं आरसाई को देखूं तो चीजे बदलते ही जो ये बीरिस टेरिटरी थी ऑल्दो बीरिस ही अभी है बट एक डिफरेंट एरिया में भी ये प्रवेश कर रहा है तो एक रैली की गुंजाइस अभी आपको देखने को जरूर मिलेगी अब वो रैली कहां तक आए अब अब जैसे चीजे बदलती है तो स्मॉल स्मॉल स्टेप्स करके आगे बढ़ना बहुत अब देखा जाए तो यह बहुत इंपॉर्टेंट जो 3400 का लेवल था जिस लेवल के अराउंड देखे बड़े निवेशिकों ने माल बेचा था एक स्ट्रॉंग रिजिस्टेंस का इसने काम के देखे 123 अब देखे प्राइस एक रेंज 2000 से लेके 3400 की रेंज में ये ट्रे दीनल में इंपॉर्टेंस बनेगी उपर कि तो धीरे धीरे करके इंपॉस इस तरीके से प्रॉजय्टिविटि यहाँ पे दिखने को मिलेंकी तो उपर शूनिटि लॉखंकी यहाँ देखने को मिलेंगी तो वह एचोटे चोटी चोटे स्च वसटेप बास स्टप मैं कहूं था 2000 के लवल तक 1400 पॉइंट की एक गिरावट अब इस गिरावट को ध्यान से समझना सबसे पहले इस पॉइंट को समझे इस पॉइंट को बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट यह देखिए बिलकुल आरस ही में यह पॉइंट टूटा लोवर हाई बना और यह जब चीजे निक पॉइंट के लेवल पर आपका इस इसके बॉटम पर आपने स्टॉप लगया कि सिचुवेशन प्लैन जब आपका फेल हो गया यानि कि जो आपने सोचा था उसके एकॉर्डिंग चीजे नहीं चल रही है और आप सोच रहे हो इस लवल के उपर को लेकिन यह जा रहा है नी सिचुवेशन जो हमारा प्लैन है जो हमने सोचा है वह फेल हो जाए तो क्या होगा हम निकलेंगे अगर आप देखोगे पार को लोर लोर हाई की जो सिरीज चली है आप के लियर ली देखिए एक बार भी ऐसा नहीं हुआ एक एक इम्पॉर्टेंट हाई लवल पार हुआ है डेखिए एक इम्पॉर्टेंट हाई लेवल निकैन है यहां पे पार हुए है यहां पे देखिए आसके अब देखिए कि यह लेवल जो है पृर होता है फिर यह लेवल फिर से आज की डेट में पार होता है साथ में बढ़िया थोड़ा सा volume के भी निशान footprint देखने को मिलता है बट आज ये stock lime light में इसलिए आया कि अभी तक daily के time frame पे इस stock ने range shift RSI पे नहीं करी है अगर आप देखो कि अभी भी हम इस level पे हैं यानि कि आने वाला जो माहौल है वो बहुत बढ़िया इस stock के लिए opportunities मिलेंगी 200 SMS daily से उपर फिलाल देखिए MACD हलका सा momentum आया है RSI बिलकुल बिलकुल टॉप पे पीक पे आ गया है लेकिन अब ये जो breakout होगा उसके बाद जो आने वाली situations है those will be very important इसलिए April series बहुत important रहने वाली है इस stock के लिए कौन से series April series तो ये situation क्या दिशा बदल रही है क्य direction बदल रही है change हो रही है तो वो देखिए इसलिए मैं आपको clean करके फिर से ये fractals को दिखाऊंगा fractals अगर आप William fractal के indicator को लगा देते होते हैं ये points आपको already highlight होके आ जाते हैं क्यों क्यों क्योंकि ये बिलकुल peaks हैं ये peaks आपको highlight होके और bottoms आपको highlight होके निकल के आ जाते है और ये बहुत important मैं कहूंगा पहली बार दिशा बदलते हुई दिख रही है momentum में आता हुआ अभी आया नहीं है complete आता हुआ दिख रहा है range shift होती ही दिख रही है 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 range बदलते हुई stock की तो ये है कोई और नही यह है HDFC AMC का stock अब आपकी राई क्या हो सकती है इस stock के बारे में लेकिन हमारी जो अपनी राई stock के बारे में है कि initial levels इन gaps तक का और उसके बाद आगे की journey इन gaps को fill करने के बाद जिनको मैं कहूंगा true value genuine value gaps यह पार होने के बाद फिर अगली journey का जो है इंतजार रहेगा तो तब तक हम एक next level पे पहुचेंगे और जहां पे एक और अच्छा बहतरीन momentum हमें देखने को मिल सकता है तो इसलिए यह stock radar में रहने वाला है आने वाले कुछ महीनों में क्योंकि यह बहुत important support level को touch करता हुआ एक kind of reversal की formation करता हुआ बस confirmation की जरुवत है एक low risk high probability और high momentum एरिया में जाता हुआ stock उन्हें एरिया में पहुचता हुआ इसे डिए एपसी सी यानिके SDFC का बड़ा stock फिर से repeat करेंगे SDFC के और कौन से stock है SDFC life SDFC खुद और SDFC का bank बहुत बड़ा market capitalization है इस group के पास तो चलिए फिलाल wind up करता हूँ वीडियो को आप share कीजिए like कीजिए price action को सीखते रहिए practice करते रहिए and देखिए मैं आपको यही कहूंगा support कीजिए यहाँ पर motivate कीजिए हमें भी अपने comments के तुरू likes के तुरू share के तुरू and thank you thank you for watching the video